Trigonometry.
I am Manish Kumar Tiwari from the Brilliant Tutorials. My tutorials belongs to CBSE and Bihar Board 3rd to 12th.
आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग NCERT class tenth mathematics chapter eight trigonometry का एग्जाम्पल नंबर एट के बारे में जानकारी लेंगे, इसे किस ढंग से सॉल्व किया जाए। जैसा कि मेरे को दिया हुआ है कि इफ़ यदि sine A minus B equal to one by two और cos A plus B equal to one by two और ए तथा बी का जो सम है वो आपका जीरो डिग्री से बड़ा है बट नब्बे डिग्री के बराबर है या नब्बे डिग्री से छोटा है। बट मेरे को यह शर्त दिया हुआ है कि ए का वैल्यू बड़ा होगा और बी का वैल्यू छोटा होगा। मीन्स कैसे हम जान पाएँ कि कौन बड़ा होगा और कौन छोटा होगा? तो जो क्वांटिटी बड़ा होता है उसके साइड में चोंच खुला हुआ रहता है और जो छोटा होता है उसके साइड में बंद होता है। यह भी दिया हुआ है कि यदि ऐसा कंडीशन है तो आप बताओ कि ए तथा बी का वैल्यू कितना होगा। तो जो दिया गया क्वांटिटी है उसे मैंने मान लिया, इसे मैंने माना इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इसे मैंने मान लिया इक्वेशन नंबर सेकंड। यह दिया गया था। अब मैं जानता हूँ कि यदि दिया गया था तो मेरे को यह जानना है कि साइन ए माइनस बी तक तो ठीक है, बट वन बाई टू क्या है? तो मेरे से पूछ रहा है कि साइन में कितना का
The Brilliant Tutorials CBSE and BSEB 3rd to 12th Amarpura Road, Naubatpur Lock Patna 801109.
पूछ रहा है कि साइन में कितना का वैल्यू वन बाई टू होता है, तो मुझे जवाब मिला कि साइन तीस डिग्री का वैल्यू वन बाई टू के बराबर होता है। ठीक इसी प्रकार यदि यहाँ पर मैं चलूँगा तो मेरे को पूछेगा कि कॉस ए प्लस बी तो ठीक है, पर आप ये बताओ कि कॉस में कितना का वैल्यू वन बाई टू होता है, तो मेरे को जवाब मिला कि कॉस सिक्सटी डिग्री का जो वैल्यू होता है वो वन बाई टू के बराबर होता है। इस प्रकार हम जानेंगे कि साइन से साइन को यदि दोनों तरफ में कैंसिल कर दिया जाए तो मेरे को मिलेगा क्या, ए माइनस बी मिलेगा, जो कितना के बराबर होगा, तो तीस डिग्री के बराबर होगा। इसी प्रकार यदि मैं यहाँ से चलूँ तो आपको मिलेगा कितना, ए प्लस बी, जो कितना के बराबर होगा, तो सिक्सटी डिग्री के बराबर होगा। इस प्रकार मेरे को दो ऑपरेशन हो चुके, एक ऑपरेशन के अंतर्गत में, एक इक्वेशन के अंतर्गत में A minus B equal to thirty आया और दूसरा के अंतर्गत A plus B equal to sixty degree आया। अब जब मैं दोनों को सॉल्व करूंगा तो मैं दोनों को प्लस करता हूं, means A minus B equal to thirty degree, और इसे यदि मैं लिखूं तो A plus B equal to sixty degree, तो मैं जोड़ूंगा तो यह पाऊंगा कि ए भी पॉजिटिव है और यहाँ पर भी ए पॉजिटिव है, बट यहाँ पर बी निगेटिव है और यहाँ पर भी बी निगेटिव है, मीन्स दोनों नंबर आपका कैंसिल हो जाएगा।
अब जो बचेगा वहाँ पर मैं लिखूँगा कि ए है मगर दो ठो है और इक्वल टू के स्थान पर आपका सामने इक्वल टू हो जाएगा। थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री इक्वल टू कितना होता है, तो नब्बे डिग्री होता है। अब मैं जानता हूँ कि जो क्वांटिटी गुना में है वही आपके अपोजिट डायरेक्शन में जाने पर डिवाइड में हो जाएगा, means ninety degree divided by two. यदि इसे मैं काटूँ तो यह फोर्टी फाइव डिग्री के बराबर होगा। अब आप इसका वैल्यू किसमें भी पुट कर सकते हो, इसमें अथवा इसमें। तो मैं चलता हूँ इसी के अनुसार, तो मैं बोलूँगा कि सेकंड के अनुसार चलूँगा तो ए बी इक्वल टू कितना, सिक्सटी डिग्री, जबकि एंगल ए का वैल्यू कितना, तो फोर्टी फाइव डिग्री प्लस बी का बी इक्वल टू कितना, तो sixty degree, B equal to कितना, तो मैं जानता हूँ कि सिक्सटी डिग्री और minus forty five degree, so angle B equal to कितना, तो फोर्टी फाइव डिग्री। अब मैं यहाँ पर जान पाऊँगा कि एंगल ए का जो वैल्यू है वो आपका फोर्टी फाइव डिग्री है और एंगल बी का जो वैल्यू है वो आपका फिफ्टीन डिग्री है। सॉरी, यहाँ पर मेरे को फिफ्टीन डिग्री लिखना चाहिए था, गलती हो गया, सॉरी। यदि आपको मेरे द्वारा बनाया गया यह वीडियो अच्छा लगता है या प्रयास अच्छा लगता है तो कृपया कर इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें तथा अपने मित्रों के साथ में शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद।